Hello friends, the organic farmer YouTube channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारा इस प्लॉट में अनार के पौधे लगाए हुए हैं। इन पौधों को हमने अगस्त में लगाया था, अगस्त 2022 में, और अभी इनको लगभग 8-10 महीने हो चुके हैं। अभी हमने रोटावेटर से इसके जो बीच में घास खरपतवार वगैरह हो रखी थी उसको हटाया है दोनों साइड से। और अभी आप देख सकते हैं कितना अच्छा नज़ारा है। अभी इन पौधों की थोड़ा कटिंग वगैरह करेंगे क्योंकि काफ़ी टहनियाँ हैं, ये वजन से झुक गई हैं, तो इनको थोड़ा ठीक किया जाएगा। बाकी आप देख सकते हैं पौधों की ग्रोथ देख सकते हैं, पत्तियां देख सकते हैं, एकदम सही पड़ी हैं लीव्स, और फ्लावरिंग भी हो रही है। ये देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो रखी है इन पे। ये इधर हमारा मौसमी के पौधे हैं, मौसमी का बगीचा है, 625 पौधे हैं, 620। ये देख सकते हैं, ये 500 पौधे हैं अनार के, ये आप देख सकते हैं। अभी इनकी कटिंग करनी पड़ेगी क्योंकि आप देख सकते हैं ये जो टहनियाँ हैं फ्लावर्स की वजह से, इनकी वजह से वेट हो गया है, तो यहाँ ये नीचे झुक गई है। अभी हम इसको यहाँ से कट कर देंगे तो ये ऊपर की तरफ हो जाएगी और मजबूत हो जाएगी। उसके बाद ऊपर की ग्रोथ अपन इस पे लेंगे। ये देखिए फ्लावर्स का काफ़ी ज़्यादा वेट होता है दोस्तों, देखने में अपने को लगता है नहीं है, लेकिन फ्लावर्स का काफ़ी कम, बहुत ज़्यादा वेट होता है। पतली टहनियाँ हैं, ये सहन नहीं कर पाती हैं।
ये देखिए ऐसे फ्लावर्स ऐसे गुच्छे में आते हैं, 3 3 4 4 5 5, यहाँ देखिए 2 2 4 6 7 8, 8 फ्लावर्स का गुच्छा है। तो अब ये टहनी है, ये किसी भी सूरत में 8 क्या एक फ्रूट को भी सहन करने की पोजीशन में नहीं है। पेंसिल जितनी ग्रोथ है अभी इसकी मोटाई है टहनी की। तो अभी हम इनको सारों को ड्रॉप करेंगे, कट करेंगे, थोड़ी इसकी भी प्रूनिंग करेंगे ताकि ये थोड़ी मोटी हो जाए। अब ये देखिए आप, इसकी हमने कटिंग की थी तो ये काफ़ी मोटी हो गई है, इसका तना अच्छा मजबूत हो गया है, वेट उठाने की सिचुएशन में है। तो इस पर जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो चलती रहेगी। अभी हम इसको ज़्यादा कट नहीं करेंगे। नीचे से जो भी हैं ये वाटर सूट्स वगैरह इनको सारों को हटा दिया जाएगा और इस तरीके से ये पौधा ग्रोथ करेगा। सबसे पहली चीज़ होती है इसके तने को, इसकी मेन टहनियों को मजबूती देना। ऊपर की वेजिटेटिव ग्रोथ है वो पौधा कभी भी ले लेगा, अगर उसकी रूट्स अच्छी हैं तो वो ऊपर की ग्रोथ कभी भी पौधा सेट कर लेगा। सबसे पहले आपको उनको मजबूती देनी होती है। ये देखिए इनका वेट देखिए आप, वेट हो जाता है इनकी वजह से। यहाँ भी देखिए 4-5 लगे हुए हैं गुच्छे में। ये देखिए 1 2 3 और 3 6 लगे हुए हैं यहाँ पे। इस पौधे की हालत देखिए आप, सारा वेट की वजह से ये कैसे हो रखा है। इन टहनियों को सारों की प्रूनिंग करनी पड़ेगी। ठीक है दोस्तों, जब हम इनकी प्रूनिंग करेंगे, कटिंग करेंगे, तब आपको अलग से वीडियो बना के अपडेट करेंगे। आप देख पाएंगे कि कैसे इनकी प्रूनिंग की जाती है और कैसे पौधे को मजबूती देनी है आपको टहनियों को।